स्वागत है आपका इस्टूडेंट हमारे उद्धे ओनलाइन क्लासेस में और हम लोग देख रहे थे 1.3 इससे पहले पार्ट वन हमने देख चुका था अगर आपने अभी तक हमारा पार्ट वन नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्वेट्सल में जाएं आपको हाँ लिंक म समझ में आये तो चलिए शुरू करते हैं स्टूडेंट तो कुशन नंबर 4 निम्निल के गुनात्मक पढ़ती लोग यानि व्यूत्करम ग्याद किजिए तो यह दो सब्द देख रहें स्टूडेंट गुनात्मक पढ़ती लोग और व्यूत्करम यह दोनों सेम होते हैं और और वी कोई मतलब दो नंबर होना चाहिए स्टूडेंट दोनों नंबर को गुना करने पर क्या न चाहिए वान तो इसी को हम लोग करते हैं गुनात्मक पढ़ती लोग अब जैसे हम लोग के पास अगर एक नंबर दो बटता तीन है तो दूसरा नंबर क्या होना तो यानि यह क्या हो जाएगा तीन बटता दो यानि गुनात्मक पढ़ती लोम में अंस और हर्ज होते बदल जाते हैं जैसे कि और गुना करने पर एंसर क्या ना चाहिए वन जैसे हम वो लेगा 12 बटा 23 का ठीक है आप गुनात्मक पर तिलोम लिखिए या सौट में अच्छा लगेगा तो यह लिखिए ब्यूत करन तो ब्यूत करन बराबर तो बदल जाएगा तो यह लिखाएगा 23 बटा 12 इसी तरह से इसका जब लिखेंगे श्टूडेंट यह हो जाएगा 19 बटा माइनेस 11 और श्टूडेंट यह 5 तो पांच का बटा में कुछ नहीं है तो पहले हम लों क्या लिखेंगे 5 बट पांच और हbelt राफ को माइनेस 12 और माइनेस वान को माइनेस किसे श्ट्व्ण होग से सिर्ची वह लेपी लों और आगरों कि यह पुच्छा जाएं कि एक करनात्म परते लों क्या होगा तो इसको किससे गुना करेंगी नाहें लिट टूwing राउक्त है in ठीक है तो इसका भी गुणात्मक परतिलों सेम होता है one तो एक और माइने से अबजेक्टि में पुछा जाता है student कि कौन सी वो संख्याएं हैं जिसका गुणात्मक परतिलों स्वेम के बराबर होता है तो वहाँ है एक और माइनेस एक क्योंकि एक को एक से गुना करेंगे तभी एक आएगा और माइनेस एक को माइनेस एक से गुना करेंगे तभी एक आएगा तो एक और माइनेस एक क्या स्वेब का गुनात्मक मंदद सेम होता है गुनात्मक परति लोग या व्यूत्करम इसे तरह तरह तेज का गुनात्मक परति लोग आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखके दिखा हैं कि क्या हो गाज तो आज़े इस्टूडें नेस्ट कोशन पर निलिखित को सत्यापित किजिए सत्यापित यानि प्रूफ किजिए कि ये LHS और RHS दोनों का मान जब स्वाल करेंगे तो क्या न चलिए इकोवल तो इसी को कहते हैं सत्यापित अगर आएगा तो लिखेंगे सत्यापित है बराबर आने पर और बराबर नहीं आया तो लिखेंगे सत्यापित नहीं है तो आईए इस्टूडे हैं हम लों डिल करते हैं कोशेन नमर B तो कोशेन नमर B जब हम हम लों हल करेंगे तो हम लों पहले लिखेंगे LHS तो LHS आपको पता है स्टूडेंट इसकों लों कहते हैं तो LHS हमारा है चार बटा पांच गुना अंडर ब्रैकेट आठ बटा तेरा माइनिस पांच बटा तेरा और इसी तरह से इधर आपको मिलेगा LHS स्टूडेंट जो है चार बटा पांच गुना आठ बटा तेरा माइनिस चार बटा पांच गुना पांच बटा तेरा अब इसको हम स्वल करेंगे तो चार बटा पांच 13 13 तो BCM भी आएगा student 13 और ये होगी अपर सम उत्रेगा 8-5 तो 4 बट्टा 5 घटेगा student तो 3 बट्टा 13 क्या उपर रा निचे कुछ कट रहा है student नहीं कट रहा है तो गुणा कर देगे 4 तीय 12 तेरा पच्छे 65 अब इधार आते हैं student तो यह पहले देखिए bracket में दोनों multiply हैं तो multiply करेंगे तो 8 चोके 32 तेरा पच्छे 65 माइनिस 5 चोके 20 तेरा पच्छे 65 65 65 तरफियम भी हो जाएगा 65 अब यह होगा 32 माइनिस 20 तो आपका आया 12 बटा 65 तो देखें student तो हम लोग बोलेंगे इसी लिए लेचेज बराबर आरेचेज और ऐसा हुआ तो हम लोग लिखेंगे प्रूफ तो यह प्रूफ दुआ तो यहां पर थोड़ा सा अगर ध्यान दे आप यहां पर एक गुन है ठीक है गुन यह है कि अगर कोई A नंबर है ठीक है और अंदर में आपका है B पलस C देखें student A गुना अंदर ब्रेकेड B पलस C ठीक है B पलस C तो यह लिखाता है A एक वार B से गुना होता तो A इंटू B बिचमें पलस से तो पलस एक वार C से गुना होता तो A इंटू C मतला देखें तो यह क्या हुआ कि देखे यह बित्रित हो गया यह पहले जुड़ रहा था और यहां पर यह क्या हो गया इधरा के बट गया और देखिए यही चीज़ हुआ देखिए यह है student देखिए इसके साथ दो बटा साथ एक वार गुना हुआ बीच में पलस तो पलस तीन बटा पांच के साथ एक वार गुना हुआ तीन बटा साथ तो देखिए एक वार ये इससे गुना हुआ और एक वार इससे हुआ है ना और ये वाला जो चीज है प्रेक्टनों क्या हुआ बट गया और ये बीच में क्या था पलस और यहां पे क्या था गुना तो इसको बोलते हैं गुनन के योग बितरन गुनन के अंतरगत योग बितरन तो यह क्या है सत्यापित है आपको दोनों सेम अंसर आएगा और जूकि देखें योग था तो यह बोले यहां माइनेस आये स्टुडेंट इसको बोलते हैं गुनन के अंतरगत व्याकलन बितरन माइनेस ओएगा वोलते हैं व्याकलन तो यहां हो गया गुनन के अंतरगत व्याकलन यह भी क्या होते हैं सत्यापित yay तो नों का स्टेम आये लंचेश बराबर आएगे तो इस्टोड़ा है अब हम देखेंगे कोशन नमर 6 6 में कहता है गुनन पर योग गुनन पर योग एवं व्याकलन पर बीतरन गुन के उपयोग से निम्द का मान जाद किजिए तो गुनन पर योग या व्याकलन पर बीतरन गुन के उपयोग से निम्द का मान जाद किजिए तो देखें स्टुडेंट अब इससे पहला नों बात किये से कोशन में तो उसी गुन का उपयोग यहाँ पर होने वाला है तो आपका कुशन है माइनस तीन बटा साथ गुना पांच बटा बारा प्लस एगारा बटा बारा गुना माइनस तीन बटा साथ इन दोनों में यह और यह जो दोनों गुना में है इन दोनों का गुना में आप देखिए कि माइनस तीन बटा साथ माइनस तीन बटा साथ दो दोडों में आ रहा है स्टुडेंट हम लोग बाहर निकल लोगां तो समें तो इसके बाद क्या बच्चा पांच बठा बारह पालस में बच्चा आपका ऑगारा बठा बारह तो इसको कहते हैं गुनन पर योग बितरन गुन तो देखे बटा हुआ था उसको बापस लिया है अब ऐसा करने से क्या होगा स्टूडेंट क्या हमारा सॉल्ट करना काफी ही जी है बारा बारा केल्सियम क्या है बारा ठीक है और यह पांच पलस एगारा अब यह लिखाएगा माइनस तीन बटा साथ एगारा और पांच हो जाएगा स्टूडेंट सुल्ट बटा बारा तो चार से कटेगा स्टूडेंट तो चार तीए बारा चार चोके सुल्ट तीन एकम तीन तीन एकम तीन तो एंसर हुआ हमारा चार एकम चार माइनिस और साथ एकम साथ यानि एंसर हुआ हमारा माइनिस चार बटा साथ कोश्चन नमबर बी में दिखें डी में क्या है कि आपको कुछ करना नहीं है बस इसको सॉल्व करेंग ब्रैकेट को जो आएगे इससे मल्टिप्लाई कर दें वह एंसर हो जाएगा तो आप इसको बनाएं और क्या एंसर आता मारे कमेंट बॉक्स में जिरूर लिखे ताकि मैं समझ सकूं कि आप अच्छे सा समझ रहे हैं तो इसी तरह से अगर स्टुडेंट कोश्चन नमर B बनाते हैं तो B में भी देखिए ये गुना में है ये गुना में है ओके स्टुडेंट अब इसके बाद इन दोनों में ये देखिए कि कोमन क्या है एक जैसा स्टुडेंट तो एक जैसा आप देखेंगे तो पांच बटा आठ, पांच बटा आठ, दोनों में आ रहा है, तो अम लोग उसको बाहर कोमल ले लेंगे, पांच बटा आठ, गुना, ठीके, अब इस्टुन लेगी, बचा क्या, साथ बटा, बारा बचा, माइनिस बचा, तेरा बटा, चोवीश, ठीके, तो ये हुआ, पा आठ, दोनी, 14, 24, एकम, 24, तो तेरा एकम, 13, अब सट्रेट करेंगे श्टुडेंट, पांच बटा आठ, गुना, एक बटा, चोवीश, तो क्या, उपर, नीचे कहीं कट रहा है श्टुडेंट, नहीं, नहीं कट रहा है, तो हम लोग उपर, उपर गुना करेंगे, और नीचे नीचे तो पांच एकाम पांच अम नीचे करेंगे स्टूडेंट तो चोबिस गुना आर तार चोके बक्ती आर्जुनी सुल्ला सुल्ला ती उन्नी यह आया 192 यह आपका आंसर हुआ इसी तरह से नीचे वाला कोशन भी है स्टूडेंट आपके लिए यह दोनों में द मांनेस 3 वाला साथ मांनेस 6 वाला साथ मायनेस दीन बचाईगा कोमन होगा नीचे माइनस 3 वाला साथ ठीक है माइनेस 3 बट्टा 7 और देखें चुटोड़िया पे तो हमनों कोमन निकाले थे माइनेस 3 बट्टा 7 तो ये बचा माइनेस 16 बट्टा 7 बचा थे चुटोड़िया मिश्टेक है यहां 7 लिखेंगे लोग अग इसको अगर आगे हम वो सॉल्व कर दें तो माइनेस तीन बढ़ता साथ यह हो गया ब्रैकेट सॉल्व करना होगा इस्टूडेंट तो बारा साथ कट तो नहीं दा आए तो इसका अल्सियम गुना होकर आएगा तो गुना होकर आएगा तो क्या रिखेंगे बारा सते चोराती ठीक है इसमें बारा सते चोराती अब पता है इसमें कि बारा इससे गुना होगा अब साथ इससे होगा तो सॉल्व गुना बारा करेंगी तो सॉल्व तुनी बत्ती सॉल्व एकम तुल्ला दो नौ एक ठीक है तो यह आ जाएगा आपका माइनेस वान हेंटर नाइनटी टू पलर और 11 सते 70 ठीक है पलर अब यह हुआ माइनेस थीन बेटा साथ माइनेस पलर आपका उज़रेश्टुडेट माइनेस तो 77 घटाएंगे हम लोग तो 77 घटाएंगे तो बारा में साथ गया तो पांच आठ में साथ गया तो एक और ये एक ठीक है तो यह आया 115 बढ़ता 84 बड़ा वाला माइनस से स्टुडेंट तो माइनस हो जाएगा ठीक है अब इसके बाद क्या कुछ कट रहा है स्टुडेंट हम्हों ट्राइक करेंगे देखें कट रहा है तो एक टीन ने कम चुणा कर देंगे तो माइनस गुना माइनस एक सो पंदरा आजाए लिए तो आठ सते छब पर यह तो आट सते शबपन ठीक है सादुनी 14 चाओदा और पांच उन्नी यह एंसर हुआ है स्टुडेंट अब देखेंगे स्टुडेंट कोशें नमबर सेवन सेवन में खाता पटे के लिए गुनन के अंतरगर्थ उपयोग किये गए गुन धर्मों का नाम लिखें तो देखें पहला कोशन था माइने सेगारा बटा चाओदा गुना माइनस तीन बटा पांच बरावर माइनस तीन बटा पांच गुना माइनस सेगारा बटा चाओदा तीस कोशन में क्या देख रहे हैं कि दो नमबर जो गु गुनात्मक करम विनिमय गुन, यानी A गुना B बरावर B गुना A, यह गुन हो गया इस्टुड़, इजी तरह से next question, next question में क्या हो रहा है तो 3 नंबर गुना में इस्टुड़, 1,2,3, एक दो 3, और हो क्या रहा है, बी जरो माइनस 7 बटा 4 जो है, एक वर गुना हो रहा है, म पीछाल मतलब एक वार इधर से कर रहा तो इस तरह से जब होता है तो पाढ़े हैं मतलब अगर तीन नंबर गुना में A गुना B गुना C A गुना B गुना C B एक बाद पहले गुना हुआ है A से और उसके बाद गुना हो रहा है किसे? C से और B पहले गुना हो रहा है C से फिर हो रहा है A से तो आपको पता है कि answer में कोई changes नहीं आता है इसी कुन लोग कहते हैं गुनात्मक सहचारता अगला कुशन स्टूडेंट माइनेस चार बटा साथ गुना एक बराबर एक गुना माइनेस चार बटा साथ बराबर माइनेस चार बटा साथ इसको बोलते हैं गुनात्मक तस्तमक फुन है ना तो आपको पता है कि दुनिया में अगर वान को किसी सी multiply करें एक गुणा पांच करें तो पांच आएगा तो यह जो one है किसी के साथ गुणा होने पर कोई फरक नहीं लाता वो ही same answer देता है तो इस तरह के गुण कहों लोग कहते हैं एक का जो यह गुण है इसी को कहते हैं गुणा अत्मक तस्तमक क्या कहिंगे श्ट स्टूडेंट यहां पर आपका सहचारता सहचारता गुण है तीन नबर गुणा में है और आपको वीडियो पसाद्न आया हो तो लाइक करें अभी तक हुआरे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सर्क्राइब कर दे और बैमेंगर को दवारा ना भूले ताकि न्यू वीडियो के नोडिफिकेशन सरते पहले आप तक उंगते रहें तो मिलते हैं स्टुडेंट नेक्स्ट पार्ट में